हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर। आप देखिए यहाँ पर आज हम लोग पढ़ेंगे संपूर्ण वर्णमाला, यानी कि हिंदी की जो वर्णमाला है संपूर्ण डिस्कस करेंगे। और मैंने आप लोगों के लिए पीडीएफ की भी व्यवस्था बना दी है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टेलीग्राम जो चैनल है उस पर आपको जरूर ज्वाइन हो जाना है। ये जो टेलीग्राम का चैनल है इस पर आप जरूर ज्वाइन हो जाएं, जिससे कि आपको यहाँ पर जो पीडीएफ है वो जरूर मिल जाए। ठीक है, बाकी चैनल तो आप सभी लोगों ने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा। और ये जो वर्णमाला डिस्कस करेंगे ये वर्णमाला होगी ट्रिक के साथ, यानी कि इसमें जो ट्रिक होगी वो भी सम्मिलित होगी। जहां पे ट्रिक की जरूरत है वहां पर मैंने इसमें ट्रिक भी बताई हुई है। और पूरा वर्णमाला, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, जैसे मैं आपको दिखा देता हूं कुछ। देखो, ये देखिए पूरा विधिवत मैंने बनाया है। स्वर क्या है, मतलब मात्रा उच्चारण के आधार पर स्वर, सजाती स्वर, ओष्ठाकृति के आधार पर, जिह्वा के आधार पर, मुखाकृति के आधार पर, व्यंजन वर्ण, स्पर्श, अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, संयुक्त व्यंजन, उत्क्षिप्त व्यंजन, कुल वर्ण कैसे, वर्णों का उच्चारण स्थान, इसमें ये ट्रिक मैंने बताई हुई है। द्वैत व्यंजन क्या होते हैं, घोष सघोष क्या है, अल्पप्राण महाप्राण क्या है, ये हमने बनाया हुआ है। तो इसी सारे लेक्चर्स को हम यहाँ पर डिटेल में आपको समझाते हुए चलेंगे। अगर आपने ये वर्णमाला समझ ली है तो आपको आने वाला जो लेक्चर है संधि का, वो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। और ये सारे लेक्चर एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे। ठीक है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। पिछले, पिछले जो है कई सालों से मैं हिंदी अपनी प्रिपेयर कर रहा हूँ। अब मैंने पूरा संपूर्ण हिंदी को दो तीन बार रिवीजन करके और फिर मैं आपको पढ़ाने आया हूँ। ऐसे नहीं कि मतलब सीधे आपको पढ़ाने ही चला आया। ठीक है, विधिवत इसकी क्लासेस भी मैंने अपनी जो है कोचिंग में ली हैं। ठीक है, तो उसमें बच्चों का कोई डाउट नहीं रहा है। उसके बाद मैं आपको ऑनलाइन पढ़ाने आया हूँ, इसीलिए मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि मेरी स्वयं की प्रिपरेशन, साथ साथ में कोचिंग और भी थोड़ा काम रहता है, तो वो सब चलते हुए मैं रेगुलर लेक्चर आपको नहीं दे पा रहा हूँ। हालांकि अगर आप सही से सहयोग करें, इस लेक्चर को सही से आप शेयर करें सारे बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ग्रुप में, तो मैं आपको रेगुलर बना रहूँगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे यहाँ से कि वर्ण क्या है। तो ध्यान दें, यहाँ पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा, पहले समझते भी हुए भी चलना है हमको। वर्ण क्या है, तो ध्यान दें, वर्ण क्या है, जिसके टुकड़े ना किए जा सके, मतलब वर्ण उसको कहेंगे जिसके टुकड़े ना किए जा सके। ठीक है, और फिर आगे पूछ रहे हैं कि भैया अक्षर क्या है। अक्षर का मतलब होता है जिसे नष्ट ना किया जा सके, जैसे वर्ण ना, जिसके टुकड़े ना हो सके। जैसे अगर आप सोचो कि हम छोटा आ लिखें, अगर हम छोटा आ लिखेंगे, क्या आप इसके टुकड़े कर दोगे? इसके टुकड़े नहीं हो पाएंगे। ठीक है, अक्षर का मतलब होता है जिसे नष्ट ना करा जा सके, यानी कि अक्षर से भी छोटी एक इकाई होती है जिसको हम लोग वर्ण कहते हैं। ठीक है, तो ध्यान दें, यहाँ पर लिखा हुआ है नोट, भाषा की मौखिक इकाई कहलाती है। तो ध्यान देना, भाषा की मौखिक इकाई कहलाती है, तो मौखिक इकाई अगर पूछोगे तो वहां पर फिर राइट आंसर वर्ण हो जाएगा। ठीक है, और ये सारे सब सिस्टम से चलेगा। जैसे भाषा की मौखिक इकाई जो है वो जैसे ध्वनि है, तो देखो नीचे से चलेंगे, अभी हमने आपको नीचे से क्रम ही बना लिया है। वर्ण से भी एक छोटी चीज है ध्वनि, मतलब जब तक आप ध्वनि नहीं कहेंगे तो फिर वर्ण कैसे आएगा। पहले तो ध्वनि है और फिर वर्ण है, ठीक है, ध्वनि है, वर्ण है, फिर आपका अक्षर हो जाएगा, ये आपका अक्षर है। इस क्रम में चलेंगे तो देखो कई बार कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ये सबका भी हम आपको बताते चलेंगे। तो यहाँ पर ध्यान दें, जैसे लिखा हुआ है ध्वनि, ध्वनि क्या है? ध्वनि एक आवाज है भैया, आवाज है, मतलब कोई ना कोई अगर आपको वर्ण प्रोनाउंस करना है तो उसके लिए आपको आवाज तो करनी पड़ेगी। जैसे आप अगर आपको कहना है का, तो का के लिए आपने ध्वनि की, ध्वनि की, ध्वनि, इसी को सबसे छोटा वर्ण कहते हैं, फिर अक्षर बनेगा, ठीक है। लगभग लगभग ही समान <coughs> समान है, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा अंतर यहाँ से होता चला जाएगा। आपको कैसे आंसर करना है वो अभी हम आपको बताएंगे। फिर से सुन लो, ध्वनि क्या है? प्रत्येक वर्ण या अक्षर में एक ध्वनि होती है। ध्यान दें, प्रत्येक वर्ण या अक्षर, वर्ण या अक्षर कह सकते हो, एक ध्वनि होती है जो प्रत्येक दूसरे वर्ण से भिन्न है, यानी कि सब अलग अलग ध्वनि से हैं। जैसे जैसे अगर आपको का करना है तो का की ध्वनि अलग है, जैसे हा की ध्वनि अलग है, दा की ध्वनि अलग है, ना की ध्वनि अलग है, इन सब में ध्वनि अलग अलग है। तो सभी वर्णों की ध्वनि क्या है? अलग अलग है, इसीलिए वो ध्वनि भी है। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए भाषा की या वाक्य की सबसे छोटी इकाई क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे छोटी इकाई क्या है, तो राइट आंसर है ध्वनि। लेकिन जब ध्वनि ना मिले, कई बारी तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि कई किताबों में तो लिखा है, क्योंकि कई किताबों में सीधे शब्द दे देंगे और आपने याद कर लिया कि भाषा की वाक्य की सबसे छोटी इकाई शब्द है, लेकिन वहां पर शब्द से भी छोटा आ गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एक क्रम बना के रखा है, तो क्रम, इसको क्रम को ध्यान कर लें। देखो ये जो क्रम है कुछ इस प्रकार से, ये क्रम जरूर याद कर लेना। अपने अपने नोट्स भी बनाना, क्योंकि नोट्स बनाने से सारा चीज़ें सिस्टम अच्छे से हो जाता है। जब रिवाइज करना हो तो फटाफट रिवाइज कर लो, तीन से चार पांच पन्नों में ये पूरा आपका समाप्त हो जाएगा, और उसको अपना नोट्स भी बना लेना है, ठीक है। तो ध्यान दें, क्रम, क्रम इसका मैंने बताया। सबसे पहले आएगा ध्वनि। अब अगर ध्वनि ना मिले तो राइट आंसर वर्ण, अगर वर्ण ना मिले तो राइट आंसर अक्षर, और अक्षर ना मिले फिर राइट आंसर शब्द। यानी कि पूछा जाए कि क्वेश्चन वही है, भाषा की सब, भाषा की या वाक्य की सबसे छोटी इकाई, तो राइट आंसर है ध्वनि। कई बार ध्वनि नहीं मिलता है तो फिर हमको वर्ण लगाना है, वर्ण नहीं मिलता है तो फिर अक्षर लगाना है, अक्षर नहीं मिलता है तो राइट आंसर शब्द होगा, ठीक है। यहाँ से कंफ्यूजन नहीं होना है। फिर अगला है, पूछा जाएगा कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई क्या है। भाषा की सबसे बड़ी इकाई यानी कि वाक्य है, इकाई क्या है, तो हमें राइट आंसर करना है वाक्य, यानी कि यहाँ पर सबसे बड़ी इकाई वाक्य होगी, ठीक है। ये चीज समझ लो। इसका भी मैंने आपको क्रम यहाँ पर दे दिया है। तो देखो ये क्रम क्या है, तो इसका क्रम है, तो यहाँ पर आप क्रम देख रहे होंगे कि जो क्रम है सबसे पहले आपको देना है ध्वनि राइट आंसर, मतलब यहाँ पर उसका नहीं है तो ये तो क्वेश्चन समाप्त हो गया, वाक्य है इसमें तो हंड्रेड परसेंट कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो यहाँ पर सीधे वाक्य ही मिलता है। लेकिन एक चीज आप समझ लीजिए कि ये सिस्टम बना कैसे है, वो सिस्टम आप समझ जाओ। तो देखो सबसे पहले आपको करना है कि क्रम समझ लीजिए कि पहले सबसे पहले सबसे छोटी चीज क्या आई थी, वो थी ध्वनि, फिर बना वर्ण, फिर बना अक्षर, अक्षर से बना शब्दांश। देखो अक्षर से बना क्या, शब्दांश, और शब्दांश से बने क्या, शब्द, और शब्द शब्द देखो ये शब्दांश क्या होते हैं, ये उपसर्ग होते हैं। जैसे उपसर्ग क्या होते हैं, जो शब्दों के शुरू में आते हैं, शब्दों के शुरू में आते हैं उनको उपसर्ग कहते हैं। कई बार पूछा जाता है शब्दों के शुरू में, तो वो जो उपसर्ग है यानी कि जो उप शब्दांश है, पूरा शब्द नहीं है, वो शब्दांश है। जैसे एक उसमें हम लोग ले लेते हैं आ, तो यहाँ पर आ क्या है, ये उपसर्ग है। जैसे कई बार प्रयोग होता है, जैसे जन्म, आ जन्म, ठीक है, तो ये देखो जन्म से पहले आ लगा दो तो ये उपसर्ग का काम करने लगता है। यानी कि जो ऐसे सब, जो है शब्दांश जो शब्द के पहले आते हैं वो शब्द के अंश होते हैं, पूरे शब्द नहीं होते हैं। जैसे एक है उप और इसके बाद में लगा दो मान तो उपमान हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके बहुत सारे वर्ड आएंगे, मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा। अच्छा, फिर बनते हैं पद। अच्छा, यहाँ पर ध्यान रखना, पद जो है, पद को ही हम लोग क्या कह सकते हैं, पद से देखो पद से बनेगा पदबंध, और पदबंध के कई नाम हो जाएंगे। जैसे पदबंध को हम लोग उपवाक्य भी कहते हैं, वाक्यांश भी कह सकते हैं, शीर्षक भी कह सकते हैं, ठीक है, ऐसे करके। फिर ये आएगा, इससे बनेगा वाक्य, फिर बनेगा अनुच्छेद, और अनुच्छेद जैसे आपने पॉलिटी पढ़ा होगा, एक अनुच्छेद में इतनी बातें कहेंगे, फिर अनुच्छेदों को मिलकर पूरा अध्याय बनता है, अध्याय से फिर आपका बनने लगेगा क्या, अध्याय से बनेगी रचना, फिर पुस्तक, फिर काव्य और फिर ग्रंथ। ये सिस्टम यहाँ पर चलेगा। ओके, तो उम्मीद है ये आपने समझ लिया होगा। चलिए अब हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। यहाँ पर समझिएगा, अब देखो कहा गया है वर्णमाला। अब ध्यान दें, वर्णमाला आ चुका है, टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बेसिक था वो मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग वर्णमाला देखते हैं। वर्णों का व्यवस्थित क्रम, वर्णों का व्यवस्थित क्रम या समूह को वर्णमाला कहते हैं। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा वर्णमाला क्या है, तो उसमें लिखा होगा बावन अक्षर हों, ऐसे करके मतलब कई चीजें लिखी जाएंगी, लेकिन अपने को आंसर वो देना है जहां पर लिखा हो व्यवस्थित। जब तक व्यवस्थित नहीं होगा, वो कहेगा वर्ण, वर्णमाला क्या है, वो कहेगा बारह वर्णों का समूह, गलत हो गया, क्योंकि बारह वर्णों का समूह तो है, लेकिन अब जैसे हा के पहले का लगा दें, ये सही बात है नहीं, तो का के बाद खा आएगा, ये ऐसे करके चलेगा। तो व्यवस्थित लगाना इंपॉर्टेंट है, मतलब व्यवस्थित लगाना जरूरी है, तो ये ध्यान रखना। व्यवस्थित जब तक ना लगाया होगा तब तक वर्णमाला की परिभाषा सही नहीं होगी, ठीक है। वर्णों का तो समूह है लेकिन व्यवस्थित समूह है, ठीक है। अब बात करते हैं वर्ण के भेद, तो वर्ण के भेद दो भी हैं, तीन भी हैं। अगर आपको ऑप्शन तीन है तो हम तीन लगाएंगे और ऑप्शन दो है तो दो लगाएंगे। कैसे, आइए हम लोग इसको भी देख लेते हैं। देखो वर्णों के भेद हैं, सबसे नंबर एक है स्वर, फिर है व्यंजन और फिर अयोगवाह है। तो किशोरी प्रसाद जो है वाजपेयी, उन वो अयोगवाह से जुड़े हैं। अगर आपसे पूछा जाए अयोगवाह के अनुसार वर्ण के भेद, राइट आंसर तीन देना है, ठीक है।
देखो अयोगवाह क्या होते हैं, सबसे पहले देखो यहाँ पर स्वर है, व्यंजन है, अयोगवाह है। तो वर्णों के तीन भेद हैं। अयोगवाह छोटा सा टॉपिक है, एक मिनट में खत्म हो जाएगा। फिर हम लोग स्वर और व्यंजन पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बड़ा टॉपिक है ये। तो सबसे पहले समझ लेते हैं अयोगवाह। तो ये अयोगवाह है क्या, तो समझिए अयोगवाह को, ये सबसे पहले अयोगवाह समझते हैं। तो अयोगवाह क्या है? अयोगवाह एक प्रकार के चिन्ह होते हैं जिनका प्रयोग वर्णों के साथ किया जाता है। अयोगवाह चिन्हों का स्वयं में कोई अस्तित्व नहीं होता, बल्कि इनका प्रयोग वर्णों के साथ सार्थक रूप में हो पाता है, ठीक है। अयोगवाह प्रकार, अयोगवाह के अगर प्रकार पूछें तो मूल दो ही हैं, कुल चार हैं, कुल चार हैं। देखो किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार जो है टोटल चार हैं। देखो अब ये होता है विसर्ग, तो ध्यान दें। अब अब आपसे पूछा जाएगा अयोगवाह, तो अयोगवाह आपको राइट आंसर देना है दो, ठीक है। राइट आंसर कितना देना है? दो। लेकिन किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार पूछे तो राइट आंसर चार। तो विसर्ग है, तो विसर्ग में कैसे विसर्ग होता है? ये वाला विसर्ग होता है, आपने देखा होगा, ये विसर्ग, ये विसर्ग है। अनुस्वार, अनुस्वार कैसा अनुस्वार होता है? जैसे आपने देखा होगा अनुस्वार में ये वाली बिंदी, और ये हलंत है, और ये आपका अर्धचंद्र बिंदु है, ऐसे करके यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें विसर्ग जो है और अनुस्वार है, ये आपके अयोगवाह में काउंट किए जाते हैं। जैसे समझिएगा, जैसे देखिए यहां पर आपको विसर्ग से अगर जैसे कोई, जैसे आपने वर्ड प्रयोग करना अंतः, तो अतः, सॉरी अतः यहां पर प्रयोग कर लेंगे। जैसे यहां पर आपको प्रयोग करना है दुख, तो ये दुख लिखा। तो अगर हम इसमें सिर्फ विसर्ग करें तो इस सिर्फ सिर्फ विसर्ग का कोई महत्व नहीं है जब तक आप इस विसर्ग को किसी के साथ नहीं लगाओगे। जैसे अगर आपको लिखना है प्रातः, तो प्रातः ऐसे लिखा जाएगा, तो ये इसका जो विसर्ग का प्रयोग प्रातः के साथ में सार्थक हुआ, तो इनका खुद में कोई स्वयं अस्तित्व नहीं होता है। तो यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए अयोगवाह के बारे में कि निम्न कथन कौन सा सही है, तो अयोगवाह का स्वयं में अस्तित्व होता है, तो ये वाली अगर स्टेटमेंट होगी तो गलत होगा, क्योंकि स्वयं में कोई अस्तित्व नहीं होता, ये इनका स्वयं में कोई अस्तित्व नहीं है, इनका प्रयोग हम किसी शब्द के साथ सार्थक रूप में देख पाते हैं, ठीक है। तो पुनः अगर आपको लिखना है तो ये पुनः, तो इस देखो पुनः लिखेंगे तो पुनः तो होता नहीं कोई शब्द, जब तक उसमें विसर्ग नहीं लगाओगे तो ये सार्थक शब्द नहीं बनेगा, तो ये पुनः, ठीक है, ध्यान रखना है, ये विसर्ग होता है। अच्छा, फिर बात करें जैसे अनुस्वार, अनुस्वार कैसा होता है, अभी आपको हमने बताया अनुस्वार ऐसे होगा जैसे इसके ऊपर एक बिंदी लगी होगी। जैसे इससे बनने वाले शब्द अगर हम देखें अनुस्वार से, जैसे आप देखेंगे एक शब्द होता है जिसका नाम है संस्कार, तो संस्कार में जो ये लगा हुआ है, और एक तो आपने देखा होगा संयम, और एक आप देख लीजिए संसार। तो ये वर्ड क्या है, ये वर्ड है जो जिसमें अनुस्वार लगा हुआ है। लेकिन अगर आपसे सासार कहा जाए तो सासार कोई वर्ड नहीं होता जब तक आप इस पे अनुस्वार की बिंदी नहीं लगाओगे। तो अनुस्वार लगाते ही ये बना संसार। और जो ये अनुस्वार होता है, ये जो बिंदी होती है, ये अलग अलग शब्द में अलग अलग प्रयोग होती है। जैसे अगर हम देखें तो यहाँ पर एक वर्ड आपने देखा होगा संविधान, तो संविधान की जब आप संधि विच्छेद करोगे तो यहां पर आएगा सम प्लस विधान, सम प्लस विधान आ गया, यानी कि इस, यानी कि जो अंक की बिंदी की जगह पर यहाँ पर जो बिंदी कही जाती है अंक की, तो इसकी जगह पर माँ आया। लेकिन अगर आप देखो और कोई वर्ड लें, जैसे सन्मार्ग, जैसे हमने सन्मार्ग लिया तो यहाँ पर अगर आपने देखोगे तो इसका प्रयोग करेंगे तो सन प्लस मार्ग करेंगे तो यहाँ पर ये आएगा सन्मार्ग, ठीक है। जैसे आप संस्कार, आपने जो वर्ड लिया था ये वाला संस्कार, तो यहाँ पर जो संस, आ, आ, संस्कार है इसमें ना जुड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पर माँ जुड़ा हुआ है। तो इनका कोई विशेष रूल नहीं है, बस शब्दों के अनुसार कुछ शब्दों की प्रैक्टिस करेंगे, उसी के अनुसार हम ये सीख पाएंगे कि किसमें क्या आता है, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं डिटेल चलेंगे चूंकि, और ये लेक्चर आपके आने वाले जितने भी एग्जाम हैं सभी के लिए इक्वल इंपॉर्टेंट होगा, चाहे तो आप उसमें लेखपाल की तैयारी कर रहे हो, चाहे पुलिस की तैयारी कर रहे हो, चाहे मेरे टीचर वाले टीचर वाले जितने भी सहपाठी हैं, बंधु हैं, उन सभी के लिए। और बस नाम ये है कि हिंदी उसमें लिखा हो तो उसके लिए ये लेक्चर बढ़िया है, मतलब जहाँ पे ये पूछा जाएगा हिंदी पूछी जा रही है तो उसके लिए ये लेक्चर हैं, ठीक है, हिंदी वाले। ओके, तो चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर हलंत लिखा हुआ है, हलंत का प्रयोग होता है जैसे आपने पाठय लिखना है तो ये पाठ है, इसके नीचे आधा हलंत जहां पर लगा जाए लगे होगा इसका मतलब वो शब्द आधा है। जैसे का के नीचे हलंत लिखा है इसका मतलब ये का आधा है, इसको स्वर रहित व्यंजन कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे आपको लिखना है मिट्टी, तो मिट्टी में देखेंगे ये जो टा है वो आधा रहेगा, ठीक है। द्वारा, द्वारा में आधा रा दा है यहाँ पर, तो जहां हलंत लगेगा उसका मतलब होता है वो आधा है। अर्धचंद्र बिंदु यानी कि जैसे अगर आपको चांद लिखना है तो ये चांद मैंने लिखा, और आपको लिखना है आंख, तो ये मैंने आंख लिखा। दांत लिखना है, कई बारी तो ये बर्तनी में आ जाता है तो लोग सोचते हैं दांत, और मुंह लिखना है तो ये ऐसे मुंह लिखा जाएगा। तो ये है आपके अर्धचंद्र बिंदु, ठीक है। तो किशोरी दास किशोरी दास वाजपेयी के अनुसार ये जो है चार होते हैं अयोगवाह। ओके, तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आ चुके हैं जिसका नाम है स्वर। तो अब हम लोग समझते हैं स्वर क्या है। तो ध्यान समझिएगा, स्वर स्वर क्या है? जिन वर्णों जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से हो उन्हें हम लोग स्वर कहते हैं। मतलब इनका जो हम उच्चारण करेंगे वो बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से करेंगे, ये वो स्वर कहलाएंगे। या हम लोग दूसरे तरीके से कह सकते हैं जिनका स्वतंत्रता पूर्वक उच्चारण हो, जिनका स्वतंत्रता पूर्वक उच्चारण हो वो स्वर कहलाते हैं। और इनकी जो संख्या है वो टोटल स्वर वर्णों की संख्या ग्यारह है। आपको जो भी पूछा जाए आपको हमेशा ग्यारह आंसर देना है। संस्कृत में हालांकि तेरह होते हैं, यानी कि संस्कृत में अगर पूछें तो आंसर तेरह होगा, प्राकृतिक भाषा में दस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखना है। और स्वर ग्यारह कौन कौन से हैं आइए हम आपको बताते हैं। एक ये आ हो गया, हालांकि आपको पता होगा, बड़ा आ हो गया, छोटी ई हो गया, बड़ी ई हो गया, छोटा ऊ, बड़ो ऊ, री, ए, आई, ओ, औ। तो ध्यान रखना इनको प्रोनाउंसिएशन करने के लिए, प्रोनाउंसिएशन इनका हम सही करवाते हैं आपको, हालांकि जिनको आता है अच्छी बात है। इसको री कहेंगे, इसको ए कहेंगे, इसको आई कहेंगे, ठीक है। ये ए आई और ये होता है ओ और ये होता है औ। तो ध्यान रखना है, इसको पढ़ना है ए, इसको पढ़ना है, यहाँ पर हम ध्यान समझिए क्योंकि इसका कई बार प्रोनाउंसिएशन भी हम लोग सही ध्यान नहीं दे पाते हैं। इसको कहते हैं ओ, और ये होता है औ, औ ऐसे करके पढ़ना है औ, ठीक है, ध्यान रखना औ। तो ये हो गया ओ औ, ए आई, ए आई ओ औ, ठीक है। री, इसको री पढ़ेंगे, ठीक है। और ये छोटा ओ बड़ा ओ करके आप ऐसे कह सकते हो, आ आ ई ई उ ऊ, तो ठीक है। यानी कि वर्णों की संख्या टोटल कितनी हो गई, ग्यारह हो गई। और कौन कौन से हो गए ये, अगर हम आपसे पूछें कि दिए गए ऑप्शनों में से कौन सा स्वर नहीं है, तो स्वर नहीं है तो ये ग्यारह अगर हैं तो इनमें से कोई भी होगा वो स्वर होंगे, और इनके सिवा कोई भी आ गया वो स्वर नहीं होगा। हालांकि एक अर्ध स्वर भी होते हैं जिनका नाम या और वा है, आगे हम लोग इस चीज को भी देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं स्वर के बारे में और स्वर के भेद देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ध्यान रखना है। पहले मैंने स्वर के भेद एक साथ में लिख दिए कि कितने हैं, फिर अलग अलग डिटेल में पढ़ते हैं। स्वर के भेद होते हैं चार। देखो अब आप कहेंगे कि, कि सर जी स्वर के भेद तो होते हैं तीन, दीर्घ ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर, लेकिन वो आप इस चीज को समझिए यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर आपको लिखा हुआ है। तो देखो अगर आपसे पूछा जाए स्वर के भेद तो चार हैं। जैसे अगर जब तक वो जब कहे मात्रा व उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद तब तीन हैं, ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर के भेद तब दो हैं, जिह्वा के आधार पर स्वर के भेद तीन हैं, मुखाकृति के आधार पर स्वर के भेद चार हैं। और आपसे पूछे स्वर के भेद कितने हैं, चार। कौन कौन से, एक दो तीन चार। यानी कि मात्रा उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद एक, ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर के भेद दो, और जिह्वा के आधार पर स्वर के भेद तीन, और मुखाकृति के आधार पर स्वर के भेद चार। ठीक है, ऐसे करके आपको ध्यान रखना है। अच्छा देखो आपको ये पूछा जाए कि स्वर के भेद कितने हैं, तो आपको ये नहीं कहना स्वर के भेद हैं तीन या दो या चार, तो यहाँ पर स्वर के भेद हैं चार। ठीक है, ऐसे करके कौन कौन से, जब वो कहेगा जो है मात्रा व उच्चारण के आधार पर, मात्रा व उच्चारण के आधार पर तब हम लोग कहेंगे स्वर के भेद होते हैं मात्रा व उच्चारण के आधार पर तीन। कौन कौन से, देखिए एक ये हो गया, ये हो गया मात्रा व उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद होते हैं तीन। और फिर होता है ओष्ठाकृति के आधार पर, यानी कि ओष्ठ कैसे चलते हैं, तो वो हो गया आपका ओष्ठाकृति के आधार पर दो। और फिर जिह्वा के आधार पर, यानी कि जीभ जो है कितने आधार पर स्वर को जो है बोलती है, एक होता है अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। फिर होता है आपको मुखाकृति के आधार पर, यानी कि जब स्वर बोलते हो तो आपका मुख कैसा रहता है, कितना मुख खुलता है, कितना बंद होता है, तब होते हैं चार। कौन कौन से, संवृत स्वर, अर्ध संवृत स्वर, विवृत स्वर और अर्ध विवृत स्वर। देखो ये वाला जो पोर्शन है ये आपको याद करने वाला पोर्शन है, जो मैं ये स्वर का भेद बता रहा हूँ ये आपको याद करने वाले पोर्शन है। और यहाँ से जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो बच्चे अक्सर गलत करके आते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो लोग याद नहीं करते हैं अच्छे से। आपको ये चीज याद करनी है। स्वर ग्यारह ही है, लेकिन इन ग्यारह को देखो कितने प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। हालांकि जब ये छोटा सा टॉपिक है निकल जाएगा, इसके बाद बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आने वाला है, पढ़ना पूरा है हमको डिटेल में, ठीक है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, सबसे हम लोग पहले पढ़ेंगे ये मात्रा व उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद कितने हैं, ठीक है। तो देखिए यहां समझिए, अब देखो, मात्रा व उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद कितने थे? तीन। सबसे पहला कौन सा है? सबसे पहला है ह्रस्व स्वर। यहां देखिए, सबसे पहला है ह्रस्व स्वर, फिर है आपका दीर्घ स्वर और फिर आपका प्लुत स्वर। हालांकि आप प्लुत स्वर में सिर्फ एक स्वर पढ़ेंगे जिसका नाम है ओम, तो यहां पर सिर्फ आप ओम पढ़ेंगे। ये देखिए, ये ओम। अब देखिए इनको अच्छे से और बताते हैं आपको, जिससे ये बहुत अच्छे समझ में आए। ह्रस्व स्वर आपसे पूछे जाएंगे, ह्रस्व स्वर कितने हैं, तो आपको राइट आंसर चार देना है ह्रस्व स्वर में। ध्यान दें, ह्रस्व स्वर आपसे चार हैं। कौन कौन से ह्रस्व स्वर चार हैं? तो ये देखिए, अभी हम आपको सबके बारे में अच्छे से और समझाएंगे। तो यहाँ पर पहले हम इसको डिस्क्राइब कर देते हैं, फिर से समझिए। मात्रा व उच्चारण के आधार पर स्वर के भेद कितने बताएंगे? तीन। अब देखो कौन कौन से, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। अब ह्रस्व स्वर को ही हम लोग एक मात्रिक स्वर कहते हैं, ध्यान देना, एक मात्रिक स्वर कहते हैं। दीर्घ स्वर को हम लोग द्विमात्रिक कहते हैं और प्लुत स्वर को हमको तीन मात्रिक कहते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ह्रस्व स्वर को बोलने में एक मात्रा का समय लगता है। कितना मात्रा का समय लगता है? एक मात्रा का। और दीर्घ स्वर को बोलते समय हमको द्वि मात्रा का स्वर लगता है और प्लुत स्वर को बोलने में हमको तीन मात्रा का समय लगता है। जैसे ध्यान दें, जैसे हमने बोला आ, तो आ और फिर बोला आ, तो मतलब डबल टाइम लगा इससे। फिर बोला ओम, तो ओम में देखो आपने तीन गुना टाइम लिया लगभग लगभग। तो आप देखिए यहां पर ये छोटा आ हुआ एक मात्रिक, ये हुआ द्विमात्रिक और ये हुआ त्रिमात्रिक, ठीक है। अच्छा, जो एक मात्रिक स्वर हैं, जो ह्रस्व स्वर हैं, इन्हें ही हम लोग मूल स्वर भी बोलते हैं। यही मूल स्वर हैं। आपसे एक मूल स्वर से क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि मूल स्वर क्या है। तो मूल स्वर है छोटा आ, छोटी ई, उ, री, आ ई उ, आ ई उ री। इसको कई बार अयूर भी कह सकते हैं, अयूर याद करने के लिए, आ यूर यानी कि आ ई यू आर, अयूर, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इतना जी, बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अच्छा, अब हम लोग बात करेंगे कि दीर्घ स्वर कौन से हैं। देखो टोटल स्वर, टोटल स्वर कितने अभी हमने आपको बताया ग्यारह। तो टोटल स्वर अगर हमने आपको ग्यारह बताए हैं तो ग्यारह में ध्यान दें यहाँ पर चार ये हो गए और सात ये हो गए, चार और सात ग्यारह। ओम इसको कहते हैं, ध्यान देना, ओम को कहते हैं हम लोग पवित्र स्वर। ध्यान दें पवित्र स्वर, एक बार फिर से समझ लो। ह्रस्व स्वर को हम लोग एकमात्रिक स्वर कहते हैं, इसी को हम लोग मूल स्वर कहते हैं, इसी को हम लोग लघु स्वर कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए लघु स्वर कितने हैं तो हम लोग बताएंगे छोटा आ, छोटी ई, छोटो उ और री, ठीक है। ये हो गए आपके लघु स्वर, ठीक है। इन्हें ही हम लोग मूल स्वर कहते हैं। ये देखो कई बार हम लोग फोकस कर रहे हैं मूल स्वर पे, क्योंकि कई बार पूछा गया। दीर्घ स्वर क्या है? द्विमात्रिक स्वर है, इसे संयुक्त स्वर कहते हैं। क्यों संयुक्त स्वर कहते हैं? क्योंकि ये दो लोगों के संयुक्त से बने हैं और इन्हें संधि स्वर भी कहते हैं। संधि स्वर का मतलब होता है जुड़ना, ये दो स्वरों से मिलकर जुड़े हैं, इसीलिए इनको संधि स्वर भी कहते हैं, ठीक है। प्लुत स्वर का मतलब होता है त्रिमात्रिक, और इसको विशाल स्वर कहते हैं, इसको पवित्र स्वर भी कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए पवित्र स्वर क्या है तो राइट आंसर है ओम, ठीक है।
अब हम लोग समझ लेते हैं संयुक्त संयुक्त स्वर को जो है दीर्घ स्वर को संयुक्त स्वर क्यों कहते हैं और संधि स्वर कहते हैं। अब आप एक बार फिर से ध्यान समझ लीजिए कि यहाँ से जो बनने वाले क्वेश्चन है वो क्या है। यहाँ से जो बनने वाला क्वेश्चन है वो है मूल स्वर कौन कौन से होते हैं, ये चार रहे। संयुक्त स्वर कौन कौन से होते हैं, ये रहे, ठीक है, सात। अब आप समझ चुके हैं। अब हम लोग अगले स्लाइड पर चलते हैं। यहाँ पर हम लोग समझते हैं कौन से सजाती स्वर हैं, कौन से विजाती स्वर हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन देखिए, सजाती का मतलब होता है जिनकी जात एक है, यानी कि एक जैसे अपने ही जात से बने हैं, जैसे छोटा छोटा मिलकर बड़ा बना है, छोटी छोटी मिलकर बड़ी बनी है, छोटा ऊ छोटा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बना है, तो इनको कहते हैं सजाती स्वर। ये कितने हैं आपके? तीन, ठीक है। तो यहाँ देखो आ और ई से मिलकर ए बना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ और प्लस ई से मिलकर ए बना है, ये आप ध्यान करके समझ ले, क्योंकि यही वहां पर संधि में भी काम करेगा आपका। आ ई से ए कैसे बनता है, एक मात्रा कैसे लगेगी, वो आप लोग वहां समझोगे। अब देखिए यहाँ पर आ और ए, ये वाला जो ए बना है मिला दो तो ये बन जाएगा आए, ठीक है। आ प्लस उ, ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ आ प्लस उ मिलकर बनेगा ओ, और आ प्लस ओ मिलकर बनेगा आओ। तो ध्यान रखना है इन दोनों में आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि कौन कैसे बना है, क्योंकि ये संधि में बहुत काम आएगा। इनको कहते हैं विजाती स्वर। आपसे पूछा जाए सजाती स्वर कौन कौन से हैं, तो आप कहेंगे सजाती स्वर हैं आपके जो एक जैसे हैं, जैसे छोटा छोटी छोटो, ये सजाती स्वर हैं। विजाती स्वर कौन से हैं, जो ए, मतलब ए जो है आ से बना, ई से बना है, आई आई जो बना है आ से बना, ए से बना है, और ओ जो है ओ, वो आ उ से बना है, और जो औ है वो आ और ओ से बना है, तो औ हो गया, ठीक है। तो ध्यान रखना है। चलिए अगली स्लाइड पर चलते हैं। यहां से बनने वाले सारे क्वेश्चन आप समझते चलना, ठीक है। अब हम लोग दूसरा टाइप देखते हैं। दूसरे टाइप में हम लोग देखेंगे, यहां पर आप एक एक चीज ये भी देख सकते हो कि आपके टोटल जो मूल स्वर थे वो कितने थे, चार। सजाती स्वर कितने हैं, तीन। विजाती स्वर कितने हैं, चार। आप देखेंगे तो चार और तीन सात और चार ग्यारह, यानी कि टोटल स्वर कितने हो चुके हैं, ग्यारह। आप ऐसे भी देख सकते हो कि ह्रस्व स्वर कितने थे, चार, दीर्घ स्वर कितने थे, सात, और सात चार कितने हुए, ग्यारह। यहाँ से भी ग्यारह हो गए, यानी कि हमारा मामला सब सही चल रहा है, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं हम लोग, जो हम लोग दूसरा टाइप पढ़ेंगे स्वर का, कि वो किसके आधार पर है। दूसरा जो है स्वर वो है ओष्ठाकृति के आधार पर। ध्यान रखना, ओष्ठाकृति, यहाँ पर ओष्ठाकृति के आधार पर जो स्वर हैं वो हम लोग स्वर के भेद समझेंगे कितने स्वर होते हैं। तो ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर के दो भेद हैं, कौन कौन से? एक तो है आपका वृत्ताकार स्वर और एक है आपका आवृत्ताकार। मतलब जिनको बोलने में हमारा जो मुख है वो वृत्त के जैसा बन जाए तो उसको हम लोग वृत्ताकार स्वर कहेंगे। अब आप इनका तो प्रैक्टिकल भी कर सकते हो। जैसे आप बोलो ऊ, तो जैसे ही आपने ऊ बोला तो आपका मुंह आगे वाला जो है ओठ वो गोल, उन्होंने गोल शेप ले लिया, उन्होंने ऐसा गोल शेप ले लिया ऊ।
ऊ बोलो ऊ बोलो, ओ ओ, तो ये ऐसे स्वर हैं, ऊ छोटा ऊ बड़ा ऊ, ओ औ औ, तो ये दोनों ऐसे शब्द हैं, ये वृत्ताकार स्वर कहलाते हैं। तो ये होगा चार और बचे कितने, सात, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सातों के सातों स्वर ये कहलाएंगे आपके आवृत्ताकार, क्योंकि इनको बोलने में हमारा मुंह वृत्ताकार जैसा नहीं बनता है, इसीलिए इनको कहते हैं आवृत्ताकार। ठीक है, बोल के देखो, आ आ ई ई री ए आई, तो ऐसा कोई वर्ड नहीं हुआ जिसमें हमारा मुंह गोल जैसे बने, लेकिन बोलो ऊ ऊ ओ ओ, तो इसमें क्या वृत्त के जैसा मुंह बन गया। तो जैसे ही मुंह वृत्त के जैसे बना तो ये हो गए वृत्ताकार। ठीक है, अब हम लोग पढ़ते हैं तीसरा टाइप। तीसरा टाइप है जीव्या के आधार पर स्वर के भेद, यानी कि जो हमारी जीभ है, अगर हम जीभ को आगे से देखें ऐसे, ये जीभ है, ये यहाँ जुड़ी हुई है और इसको कहते हैं अग्रभाग, इसको बीच को कहेंगे मध्य भाग और ये होगा पश्च भाग। यानी कि जीभ के कितने भाग हो गए, तीन। तो एक इसको कहेंगे अग्रभाग और ये है आपका मध्य भाग और ये है आपका पश्च भाग। ठीक है, तो यहां पर जीभ के हो गए तीन भाग। तो जिह्वा के आधार पर स्वर के भेद होते हैं तीन, एक अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। अब ध्यान रखना मध्य स्वर में सिर्फ एक ही है, तो यहां पर एक हमारे लिए आसानी हो जाएगी कि मध्य स्वर में कितने आते हैं। तो ध्यान रखना मध्य स्वर में सिर्फ और सिर्फ आ आएगा, ध्यान दें मध्य स्वर में सिर्फ और सिर्फ आ आएगा, ये आप ध्यान कर लें। ठीक है, बाकी बाकी जैसे अग्र स्वर में आ जाएंगे आपके ये ई ई ए आई री। अच्छा, इसको और भी थोड़ा अच्छे से बता देते हैं कि जो अग्र स्वर में आएगा वो ई का पूरा खानदान आएगा। ई का पूरा खानदान का मतलब ये है कि ध्यान समझ लो, ई के पूरे खानदान से मतलब हमारा सिर्फ इतना है कि ई के साथ में छोटी ई तो आएगी आएगी, बड़ी भी ई आएगी। अच्छा, ई के खानदान से एक शब्द बना था जिसको हम लोग ए कहते हैं। कैसे बना था? आ ई से बनता, ए और आई, तो ये भी आ जाएगा। साथ साथ में एक वर्ण और ध्यान रखना री, तो ये भी आ जाएगा आपका अग्र स्वर में। बाकी जो बच गए वो आपके पश्च स्वर में आ जाएंगे। तो देखो कितना आसान यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि मध्य स्वर में सिर्फ एक ही वर्ण आता है जिसका नाम है आ। अब ध्यान रखना अग्र स्वर में आते हैं ई का पूरा खानदान, ई और बड़ी ई, और ई से जो बना था ए बना था और आई बना था, दोनों वर्ण आ जाएंगे और एक री भी आ जाएगा। बाकी जो बच गए वो पश्च स्वर में। अब पश्च स्वर में कौन कौन बच गया? छोटा आ तो ऊपर ही हो चुका है, तो यहाँ पर बड़ा आ, ठीक है। अब ई ई आई आई ऊपर हो चुके हैं, तो यहाँ बचे हैं ओ औ और यहाँ पर छोटा ऊ और बड़ा ऊ, ठीक है। ये आपके पांच वर्ण बचे हुए हैं। तो अब आप देखिए इसमें कितने वर्ण हो गए, इसमें कितने आ गए पांच, इसमें कितने आ गए पांच, इसमें कितने आए एक, तो पांच और एक छह और पांच ग्यारह, मतलब स्वरों की संख्या कितनी हो गई ग्यारह हो गई। ऊपर देखना चार और प्लस सात, यहाँ भी ग्यारह हो गए। मतलब ये भी देखते रहना है स्वर आपके ग्यारह होते हैं, ग्यारह ग्यारह स्वर कहाँ कहाँ है डिवाइड, ठीक है।
तो आप अगर आप इसको अपनी कॉपी पर लिखकर अच्छे से नोट करके रखेंगे तो उम्मीद है कि ये आपको जरूर समझ में आ जाएंगे। आप जरूर रिवाइज करना इन चीज़ों को, ठीक है, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं जो आप गड़बड़ कर लेते हो। एक साथ में ही सारा कंटेंट मिल जाए, ये अपने आप में अच्छी बात होती है। फिर अगला देखिए, मुखाकृति के आधार पर स्वर के भेद, यानी कि पहले तो हमने ओष्ठ के आधार पर बोले थे कि यानी कि ओष्ठ कैसा बन रहा है, अब हम लोग बोलेंगे मुख के आधार पर, यानी कि जो हमारा मुंह है पूरा बक्कल कैविटी, जो हमारा पूरा मुंह है वो कैसे खुलता है। अब ध्यान रखना, एक वर्ड है संवृत और एक है आपका विव्रत। तो संवृत विव्रत क्या होता है मैं आपको इसको बता देता हूं। संवृत विव्रत अगर आप समझ जाएंगे तो वहां पर आपके लिए कंडीशन अच्छे से हो जाएगी डिफाइन। तो ध्यान दें, पहले मैं आपको बता रहा हूं कि संवृत क्या होता है। संवृत ये आपको लिख लेना है जिससे कि आपको जो है अच्छे से समझ में आए। तो ध्यान रखना, संवृत का मतलब होता है कि जो मुंह का कम खुलना, ध्यान रखना मुंह का कम खुलना, मुंह का कम खुलना, मुंह का कम खुलना। और विव्रत का मतलब ध्यान रख लीजिए, विव्रत भी लिख लीजिए, विव्रत यानी कि जो व्रत, व्रत के जैसा मुंह हो जाएगा, तो मुंह का ज्यादा खुलना, ध्यान रखना क्या, मुंह का ज्यादा खुलना, मुंह का ज्यादा खुलना। तो ध्यान दें, फिर से समझ लें कि संवृत का मतलब होता है मुंह का कम खुलना। देखो मुंह तो खुलेगा, बिना मुंह खुले हम कुछ वर्ड बोल ही नहीं सकते। जैसे मुंह बंद कर लो और फिर मुंह करो, तो मुंह तो हम लोग मुंह खोलेंगे तभी तो हम लोग जो है कुछ वर्ड बोल पाएंगे, और जब तक ध्वनि नहीं होगी तो वर्ण नहीं होगा। अब मुंह खुलेगा नहीं तो तक ध्वनि होगी नहीं, और ध्वनि होगी नहीं तो उसको आप वर्ण शब्द ये सब कैसे कह नहीं पाओगे। तो आपका संवृत का मतलब होता है मुंह तो खुलेगा लेकिन कम खुलेगा, बहुत कम खुलेगा। अच्छा, विव्रत का मतलब होता है मुंह का ज्यादा खुलना। अब आप ऐसा ढूंढिए कि ऐसा वर्ण ढूंढिए जिसमें मुंह बहुत ज्यादा खुल रहा हो, तो ऐसा वर्ण एक ही वर्ण है। जैसे जब हम कभी लोग दवाई खाते हैं, कैप्सूल खाते हैं, टैबलेट खाते हैं, छोटे छोटे बच्चे खिलाते हैं, तो कहते हैं मुंह खोलो, तो कहते हैं आ करो, क्या करो, आ। तो कई बार कहते हैं आ आ, तो सबसे ज्यादा जो मुंह खुलता है वो बड़ा आ में खुलता है। ये चीज आप ध्यान रखना, जो सबसे ज्यादा मुंह खुलेगा वो बड़े आ में खुलेगा। तो यानी कि विव्रत का मतलब होता है मुंह का ज्यादा खुलना, और सिर्फ इसमें एक ही वर्ण है वो है बड़ा आ। तो यहां से कंफ्यूजन दूर हो गया कि विव्रत स्वर में कौन सा आएगा, एक ही स्वर आएगा, वो है आ। अच्छा, विव्रत का मतलब, और फिर नीचे लिखा हुआ अर्ध विव्रत। अर्ध विव्रत का मतलब होता है मुंह का खुलेगा लेकिन कम खुलेगा, जिसमें जिसमें दो वर्ण हैं, एक है ए और एक है ओ। अच्छा, अर्ध संवृत एक होता है संवृत, संवृत का मतलब मुंह का कम खुलना। तो ऐसे वर्ण कौन है जिसमें मुंह कम खुलता है? देखो ओंठ गोल अलग चीज है, वो वहां हो चुका है, मुंह कम खुलेगा। जैसे ई बोलो, जब हम लोग ई बोलते हैं तो हमारा ओंठ जो है चिपके ही रहते हैं, ई, तो ई हो गया, बड़ी ई हो गया, ऊ हो गया, उसमें भी ओंठ चुपके ऐसे हैं। हालांकि मुंह जो ओष्ठ है वो गोल आकृति में है, लेकिन हम लोग मुख के आधार पर बोल रहे हैं। ऊ है और बड़ा ऊ है और री है, ये सब इसमें मुंह कम खुलता है। और अर्ध संवृत स्वर का मतलब होता है कि जो मुंह खुले कि आ, कम खुले उससे भी आधा, जैसे आ आ, तो मतलब आ क्या है, आ ए, ओ, तो ध्यान रखना है। अच्छा, यहाँ पर ओ और दोनों जगह एक ही लग गया, यहाँ पर हम सही कर लेते हैं कि जो अर्थ विवृत में है ए है औ है, तो यहाँ पर एक पाई और चढ़ा लेना, यहाँ पर मिसप्रिंट है, यहाँ पर ए होगा और औ होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों जगह एक वर्ण तो हो नहीं सकते। यहाँ पर आपके ए, ए है औ है, ठीक है, ए आई, यहाँ पर आई है यहाँ पर औ है, ठीक है, ये ध्यान रखना, आ ए ओ यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो ये विवृत स्वर अच्छे से आपको लिख लेना है, तो जिससे आपको ये चीज समझ में आ जाए, ओके, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग ये चीज आप समझ चुके होंगे। अब हम लोग आ जाते हैं एक नए टॉपिक पर जिसका नाम है व्यंजन, ठीक है। पूरा पढ़ाएंगे, पूरा डिस्कस करेंगे, ठीक है, भले इसमें जो भी टाइम लग जाए, जल्दी से खत्म हो जाएगा। व्यंजन पर आ चुके हैं हम लोग, ध्यान रखना व्यंजन क्या होते हैं, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता से हो या होवे, जो भी लिख गया हो कोई बात नहीं, व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। यानी कि व्यंजन क्या है, व्यंजन वे हैं, व्यंजन तब तक व्यंजन है कि जब तक जो है उसका उच्चारण करोगे स्वर की सहायता लेगा। यानी कि व्यंजन का अगर आपको परिभाषा देनी है तो आप सिंपल से कह सकते हो, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर वर्णों की सहायता से हो वे व्यंजन कहलाते हैं, बस सिंपल है। अब देखिए, जैसे अगर हमने बोला का, तो का में समझ लो आ है, क्योंकि का को तो हम ऐसे लिखते हैं और ये देखो आ, तब ये मिलकर बनता है का, ठीक है। जैसे आपको लिखना है ना, तो ना तो ऐसे लिखा जाएगा और फिर बनेगा इसके साथ आ, तो ये हो गया ना। तो यानी कि आपको स्वर की सहायता लेनी ही पड़ेगी, ठीक है, ये देखिए, ओके। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं स्वर। तो देखो, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से हो वो व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन दो तरह के होते हैं, एक तो होता है स्वर रहित व्यंजन या जिनको हम लोग शुद्ध व्यंजन या आधा व्यंजन कहते हैं। स्वर सहित व्यंजन या पूर्ण व्यंजन। कई बार पूछेगा शुद्ध व्यंजन क्या है, ठीक है, शुद्ध व्यंजन क्या है, चार ऑप्शन दिए होंगे, एक में रहेगा का, एक में रहेगा खा, और एक में रहेगा गा, और एक में रहेगा जा। तो आपसे पूछा रहा शुद्ध व्यंजन क्या है, तो आप शुद्ध व्यंजन क्या है, का खा गा जा, जल्दी में पढ़े जा रहे हो, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा, ये तो सब व्यंजन ही है। लेकिन धीरे से नीचे एक हलंत लगा हुआ, जहाँ पे हलंत लगा होता है उसका मतलब होता है आधा व्यंजन। यानी कि अगर आपसे शुद्ध व्यंजन पूछ रहा है तो शुद्ध व्यंजन का मतलब होता है स्वर रहित व्यंजन, जिसमें स्वर ना हो वो है जो है शुद्ध व्यंजन, या जिसको हम लोग स्वर रहित या आधा व्यंजन भी कहेंगे, ठीक है। तो समझते रहना है चीजों को सबको। अब आ जाए स्वर सहित व्यंजन या पूर्ण व्यंजन। जैसे अगर आपने अभी हमने आपको बताया था, जैसे आपको पा लिखना है तो पा में आधा पा और प्लस आ लगा है, यानी कि ये स्वर भी लगा है, तो ये है आपका पूर्ण व्यंजन। इसको हम लोग पूर्ण व्यंजन कहेंगे या स्वर सहित व्यंजन कहेंगे, ठीक है। उम्मीद है ये चीज आपको क्लियर हो चुकी होगी। अब हम लोग बहुत ही अच्छे टॉपिक पर चलने जा रहे हैं जिसका नाम आप समझ लीजिए, स्वर के भेद हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। स्वर के भेद, ठीक है, स्वर के भेद हम लोग पढ़ेंगे और स्वर के भेद में अच्छे से समझेंगे कि स्वर के सॉरी व्यंजन के भेद, और व्यंजन के भेद में हम लोग अच्छे से समझेंगे कि भैया व्यंजन के भेद बहुत क्वेश्चन बनता है यहाँ से, तो समझिए। सबसे पहले हम लोग बांट रहे हैं स्पर्श या वर्गीय व्यंजन। आपसे सबसे पहला ही क्वेश्चन बनेगा कि वर्गीय व्यंजन कितने हैं, तो आपको आंसर देना है 25, ना मिले तो फिर 27। ठीक है, ये है टोटल अगर पूछा जाए स्पर्श या वर्गीय। अच्छा, स्पर्श इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये जो 25 व्यंजन है ये हमारी कंकाल यानी कि स्वर कंकाल तंत्रियों में कहीं ना कहीं ये टच हो रहे हैं, कहीं ना कहीं ये स्पर्श हो रहे हैं, इसीलिए इनको स्पर्श व्यंजन कहते हैं। और वर्गीय व्यंजन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये पांच वर्ग हैं, एक वर्ग, दो वर्ग, तीन वर्ग, चार वर्ग, पांच वर्ग, और हर वर्ग में पांच पांच वर्ग है और पांच ही वर्ग हैं तो पचम पच्चीस हुए, तो इसीलिए इनको वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं। तो ये आपने उम्मीद है इतना समझ चुके होंगे। अच्छा, कौन कौन से पांच वर्ग हैं? एक को का वर्ग कहते हैं, एक को चा वर्ग कहते हैं, एक को टा वर्ग कहते हैं, एक को ता वर्ग कहते हैं और एक को पा वर्ग कहते हैं। ठीक है, तो ये है। अगर आपको इसको ध्यान रखना है तो यहाँ पर एक ट्रिक आएगी, तो आप उसको ध्यान रखें कि उस वो ट्रिक क्या है। वो ट्रिक है का, चा, टा, ता, प, यानी कि कचट तप। कचट तप ध्यान रखो। अगर आप कचट तप ध्यान रखोगे तो आपको पूरे पांचों के पांचों वर्ग जो है सीक्वेंस में याद रहेंगे। देखो यहाँ से क्वेश्चन तो बनेगा अच्छा अच्छा, तो आपको यहाँ पर अल्पप्राण महाप्राण जब तक नहीं बता पाओगे जब तक कि वर्ग आपको अच्छे से नहीं याद है। अगर आपको यही नहीं पता है कि जो जा है वो कहाँ पर आ रहा है, चा वर्ग में है कि टा वर्ग में है, तो आप सही आंसर नहीं दे पाओगे। तो ये आपको यहाँ पर ये कचट तप सहायता करेगा आपको इस तरीके की लाइन याद कराने में, यानी कि ऊपर से नीचे में सहायता करेगा कचट तप, कचट तप, कचट तप, कचट तप, यानी का से का वर्ग, चा से चा वर्ग, टा से टा वर्ग, पा से सॉरी ता से ता वर्ग और पा से पा वर्ग। और इन वर्गों में कौन कौन से लेटर है ये भी आपको याद होना चाहिए, ये मत भूल जाना। ठीक है, तो ये तो हो गया भैया कचट तप, बहुत अच्छा रहा। तो का वर्ग में है का खा गा घ ण, चा वर्ग में चा छा जा झा ण, टा वर्ग में टा ठा डा ढा ण, ता वर्ग में ता था दा धा न, पा फा वा भा म। ठीक है, तो ये आपके पा वर्ग हो गए, तो आपको ध्यान रखना। इसमें जो ये पंचमा अक्षर है, ये देखो ये जो पांचवें नंबर का है, तो देखो ये पहला अक्षर, ये दूसरा अक्षर, तीसरा अक्षर, चौथा अक्षर, ये पांचवा अक्षर, इसको पांचवा अक्षर कहते हैं। यानी कि ये सब में पांच पांच जो लाइन खींची है, ये भी पंचमा अक्षर, ये भी पंचमा अक्षर, ये भी पंचमा अक्षर, ये भी पंचमा अक्षर। एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ लें कि बताओ दिए गए ऑप्शन में कौन पंचम अक्षर नहीं है, तो अब धीरे से छुआ देगा ये वाला और तुम इस पे लगा दोगे, तुम ये सोचोगे ये पंचमा अक्षर है। ठीक है, तो इस पे ना चूक जाना, क्योंकि ये देखो इसमें इसमें दोनों में डिफरेंस है, तो ये बहुत संभल के आप ध्यान रखना कि एग्जामिनर बहुत होशियार हो चुके हैं। यहाँ पर पंचमा अक्षर, अच्छा इनको पंचमा अक्षर कहते हैं और इन्हीं को अनुनासिक बोल बोलते हैं। अनुनासिक वर्ण, अनुनासिक का मतलब क्या होता है, जो मुख और नाक दोनों से बोले जाते हों। यानी कि अगर आपको वहां बोलना है तो आपको मुख और नाक दोनों प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे अगर आपको ना बोलना है, नाक पकड़ के देखो ना बोलने में समस्या होगी, माँ बोलने में समस्या होगी, क्योंकि इनका जो उच्चारण है अनुनासिक का मतलब होता है जो मुख और नाक दोनों से बोले जाते हैं। नासिक का मतलब होता है जो नाक से बोले जाते हैं, और अनुनासिक का मतलब होता है जो मुख और नाक दोनों से बोले जाते हैं। अनु मतलब मुंह, तो नासिक के वर्ण क्या होते हैं, जो नाक से बोले जाएं। तो ये नाक से बोले जा रहे हैं और मुख दोनों से बोले जा रहे हैं, इन्हें नासिक वर्ण भी कहते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको अनुनासिक वर्ण कौन से हैं, मुख और नाक दोनों से बोले जाने वाले वर्ण, ये हैं आपके न, या, ना, ना, मा। तो इनको ध्यान रखना है, इनको पश्चिमा अक्षर भी कहते हैं। यहाँ से भी बहुत क्वेश्चन बनता है। एक क्वेश्चन और यहाँ पर शामिल कर लेते हैं, कर्कश। अब ध्यान रखना, कर्कश या कठोर व्यंजन, तो कर्कश या कठोर व्यंजन होते हैं, ये चा वर्ग का है, तो ध्यान, सॉरी टा वर्ग का है, टा ठा डा ढा, तो ये कर्कश व्यंजन है, ध्यान रखना, कर्कश, टा ठा डा, ये चार वर्ण, ये चार वर्ग होते हैं कर्कश या इनको कठोर व्यंजन भी बोलते हैं। ठीक है, ओके, चलिए अब हम लोग अगली स्लाइड पर बढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, आप इसको संभल के समझें। देखो पूछा गया अंतस्थ व्यंजन क्या है, तो दूसरा टाइप पढ़ रहे हैं, जो है व्यंजन का दूसरा टाइप है, दूसरा जो भेद है वो अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ व्यंजन क्या होता है, जब फेफड़े पहले अंदर की ओर श्वास लें और फिर छोड़ें तो यह क्रिया अंतस्थ कहलाती है। अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, मेन चीज ये है, बाकी वो जो परिभाषा है वो कोई मतलब नहीं है। आपसे कई बार पूछे गए हैं कि अंतस्थ व्यंजन क्या है, तो अंतस्थ व्यंजन होते हैं या रा ला वा, तो ये अंतस्थ व्यंजन है। ठीक है, गौर फरमाइए, या रा ला वा, चार होते हैं अंतस्थ व्यंजन। कितने होते हैं, चार। तो ध्यान रखना है, अंतस्थ व्यंजन होते हैं चार। अपनी नोटबुक में चार लिखेंगे। नोट में यहाँ पर हमने आपको लगा दिया है कि या और वा अर्धस्वर कहलाते हैं। ध्यान रखना, एक नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, ला पार्श्विक है तथा रा लुंठित है। अब आप लोग इसमें कंफ्यूजन कैसे करेंगे, वो पूछेगा आप लुंठित व्यंजन कौन सा है, और आप सोचेंगे लुंठित तो ला से शुरू होगा, क्योंकि ला ला मतलब लुंठित और ला मतलब ला, तो लुंठित व्यंजन कौन है, आप ला पे लगा दो, गलत हो जाएगा। फिर से ध्यान से समझिए, ला लुंठित नहीं है, ला पार्श्विक है। ध्यान देखना, यही तो बात यहाँ पर सीखनी है। दोनों वर्ण मैंने एक साथ लिखे हैं। देखो लुंठित पूछे तो ला नहीं लगाओगे, ये चीज ध्यान रखो, मैंने तो इस तरीके से ध्यान रखा है। लुंठित पूछे तो ला नहीं लगाएंगे, लुंठित पूछेगा तो हम ला नहीं लगाएंगे, लुंठित पूछेगा तो रा लगाएंगे, और पार्श्विक पूछेगा तो ला, ला लगाएंगे। पार्श्विक है ला और लुंठित है रा, ठीक है, इन दोनों में डिफरेंस समझ लेना। और एक होता है प्रकंपित व्यंजन, तो ध्यान रखना प्रकंपित व्यंजन कौन सा होता है, रा। ये सब अलग अलग से बढ़िया बढ़िया किताबों से मैं आपको अलग अलग करके लाया हूं, जिससे कि आपको कोई समस्या ना हो। सारी चीज़ें एक साथ में ही कह दी हैं, क्योंकि कुछ बुक्स हैं ऐसी मार्केट में, सा-, अभी सारा ज्ञान एक ही बुक में नहीं भरा है, सारी बुकें कुछ अलग अलग हैं। तो मैंने आपको फिर थोड़ी थोड़ी गलतियां भी हैं, अगर उसमें वो सारी चीज़ें दूर करके मैं आपके साथ यहाँ पर लाया हूँ, क्योंकि सब मटेरियल एक साथ मिल जाएगा। अगर आपने ये लेक्चर देख लिया तो यहाँ से वर्णमाला समस्या खत्म हो जाएगी। ओके, धीरे से पूछ लेगा प्रकंपित व्यंजन क्या होगा। अब आपने किताब में तो सारा पढ़ डाला, वहां प्रकंपित व्यंजन ही नहीं था, लेकिन एक क्वेश्चन छूट गया। तो यहाँ पर कोई ऐसी समस्या नहीं होगी। वो क्वेश्चन जो आपके फ्रिक्वेंसली में और रखे रखा है, कभी कभार पूछ लिए जाते हैं, वो सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आपको ले लिया है। जो एग्जामिनर का फेवरेट है वो सारे क्वेश्चन, तो ध्यान रखना प्रकंपित व्यंजन क्या है, रा। फिर आपका आएगा तीसरा नंबर ऊष्म व्यंजन, ऊष्म या संघर्षी, ऊष्म संघर्षी, और इसी को गर्म व्यंजन कहते हैं। राइट आंसर है चार, चार, यानी कि आपसे पूछा जाएगा ऊष्म व्यंजन कौन है, संघर्षी व्यंजन कौन है, राइट आंसर चार। ये सभी जानते हैं, सा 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 हा। अच्छा, ये इनका ये सीक्वेंस ध्यान रखना, बहुत से बच्चों को सीक्वेंस से कोई मतलब नहीं है, उनको ये पता है कि पार्श्विक व्यंजन, लेकिन ध्यान रखना है कैसे सीक्वेंस है। पहले तो आएगा सा, फिर पेट चिरा सा, फिर आएगा सा और फिर हा, तो ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये होते हैं आपके तीन हो गए आपके जो है उसके भेद। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, चौथा समझते हैं संयुक्त व्यंजन। अब देखना संयुक्त व्यंजन कितने हैं, चार। यानी कि संयुक्त व्यंजन का क्यों कह रहे हो इनको, संयुक्त व्यंजन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इससे पीछे हमने पढ़े थे संयुक्त स्वर। संयुक्त स्वर कौन से कौन से थे, जो स्वर और स्वर से मिलकर बने उनको कहेंगे संयुक्त स्वर। लेकिन संयुक्त व्यंजन क्या होंगे, जो व्यंजन और व्यंजन से मिलकर बने हैं उनको कहा जाएगा संयुक्त व्यंजन, ठीक है। तो देखो संयुक्त व्यंजन में छा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि छा से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि छा का स्थान किसके बाद आता है, तो छा का स्थान का के बाद आता है। लोग सोचते हैं का के बाद खा आता है, <laughs> हालांकि का के बाद खा ही है, लेकिन छा पूछेंगे तो का के बाद आता है। यहाँ देखिए, क्योंकि देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा छा किन वर्ण, किन वर्णों के मेल से बना है, तो आधा का। अच्छा देखो छा है, त्रा है, ज्ञा है, स्रा है, तो ध्यान से इधर से भी लिख लो, छा, त्रा, ज्ञा और ये स्रा, तो ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, ये संयुक्त व्यंजन है। अच्छा, इनका सबसे पहला जो वर्ण है वो सब आधा है, ये भी का से बना है, इसका जो ता है वो भी आधा है, इसका जो जा है तो ये ज्ञा है लेकिन जा से शुरू होगा, जा या भी है, और यहाँ पर जो स्रा है तो ये जो सा बनेगा वो आधा बनेगा, ये वाला स्रा, ठीक है। तो देखो ये कई बार पूछा गया है कौन किससे बना है, तो ध्यान रखना ये आधा का और पूरा सा से बनेगा तो छा बनेगा, ठीक है। तो ता, ता त्रा में कोई दिक्कत नहीं होती क्योंकि आधा ता और रा त्रा हो जाएगा। अब ज्ञा में लोग सोचते हैं यहाँ पर क्या सोच लें, ज्ञा पे यहाँ ज्ञा ज्ञानी कर लो, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ जा है आधा सा और वहां है, ठीक है, तो ज्ञा बन गया, ठीक है। स्रा में आधा सा है घुंडी वाला, वो भी यहाँ पर तुम्हें बहलाएगा फुसलाएगा कि स्रा कैसे बना है, तो कई ऑप्शन देगा, एक सा ये देगा, एक पेट चिरा वाला सा देगा और एक पूरा सा देगा और फिर रा देगा। पूछेगा स्रा में पहला वर्ण कौन सा है, तो स्रा में कंफ्यूजन हो जाओ तो ध्यान रखना है स्रा में जो पहला वर्ण है वो ये वाला है, ये वाला, ठीक है, घुंडी वाला स्रा, ठीक है, ओके।
चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर समझते हैं संयुक्त व्यंजन समझ चुके हैं। अब संयुक्त व्यंजन में ध्यान रखना है ये कौन कौन से आएंगे। सरा कैसे बना है, घुंडी वाला सा और रा से बना है, ज्ञा कैसे बना है, जा यहाँ से बना है, ठीक है। तो ये त्रा कैसे बना है, आधा ता और रा से बना है, छा कैसे बना है, का और सा से बना है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से नोट करना है। अब यहाँ पर एक वर्ण आपने और सुना होगा, ये वाला वर्ण जब आप पढ़ते हो तो उसको नहीं पढ़ते हो, मैं आपको यहाँ ध्यान देता हूँ। जैसे अगर आपको विद्या लिखना है तो आप विद्या ऐसे लिखते हो, अगर आपको लिखना है विद्यालय तो विद्यालय तो ऐसे लिखते हो, लेकिन यहाँ पर आप जब आप varnmala पढ़ते हो तब तो इसको तो पढ़ते ही नहीं हो। तो ये बना कैसे वो हम आपको बता देते हैं। ये जो बना है ये आधा दा और या से बना है, तो ये बनता है आधा दा और या से, ठीक है, तब ये विद्या होगा। जैसे अगर आप विद्यालय लिखना हो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो विद्यालय, तो ये विद्यालय और ये दोनों विद्यालय सही हैं, लेकिन दोनों की अगर टक्कर हो जाए तो सिर्फ यही जीतेगा, ये गलत हो जाएगा। आपसे पूछा जाएगा दोनों विद्यालयों में सही कौन सा है, तो ये सही है, ठीक है, कि एनसीईआरटी बुक में यही दिया गया है। ओके, तो ये आप पढ़ते हो, पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो? बिल्कुल पढ़ते होगे, तो ध्यान नहीं दिया, अब हम ध्यान दिला दिया आपको। अब अगला पढ़ते हैं, पांचवा टाइप है उत्क्षिप्त व्यंजन। अच्छा, उत्क्षिप्त व्यंजन जो है ये पीछे निकल जा चुका है। उत्क्षिप्त व्यंजन यहाँ पर देखो, उत्क्षिप्त व्यंजन कहाँ पे आता है हम आपको ध्यान दिलाते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन देखो, उत्क्षिप्त व्यंजन जो आपने देखा था ये यहाँ पर है उत्क्षिप्त, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है। देखो ये है उत्क्षिप्त व्यंजन, किस वर्ण किस में है, टा वर्ग में है। तो उत्क्षिप्त व्यंजन को हम लोग पढ़ते हैं और इनके बारे में थोड़ा सा हम आपको बताते हैं कि भैया उत्क्षिप्त व्यंजन क्या होते हैं और इनको कैसे आपको प्रयोग करना चाहिए। तो देखो उत्क्षिप्त का मतलब क्या होता है, उत्क्षिप्त का मतलब होता है कि आ, क्या करना, फेंकना या फेंकना। उत्क्षिप्त का मतलब होता है फेंकना, फेंकना, वायु, उछलना, फेंकना या उछलना भी कह सकते हो। वायु, जैसे अगर आप जो डा बोलो, डा और ढा, तो ये जीभ जो है वो एकदम फेंकती है, आगे से पीछे की ओर फेंकती है, डा ढा। जैसे ढक्कन कहना है तो ढक्कन में नहीं है, तो डा में दिक्कत है, क्योंकि अच्छा ये देखो ये वर्ड और ये वर्ड, और इसमें उत्क्षिप्त क्या होगा, जब तक इसमें ये लगाओगे और ये वाला लगाओगे नीचे जो बिंदी है, तब जाके ये उत्क्षिप्त हो पाएंगे। अगर आपसे पूछा जाएगा दिए गए ऑप्शनों में उत्क्षिप्त व्यंजन कौन है, जिनके नीचे ऐसी बूंदी लगी होगी वो उत्क्षिप्त व्यंजन कहलाएंगे, ठीक है, ये टा वर्ग के हैं। अच्छा, उत्क्षिप्त व्यंजन का मतलब होता है फेंकना या उछलना, ठीक है, क्यों कहा गया, जीव के आधार पर कहा गया है। और एक चीज यहां से है कि कोई भी वर्ण इनसे शुरू नहीं हो सकता, कोई भी शब्द, यानी कि हम लोग कह सकते हैं इन व्यंजनों का प्रयोग शब्द के बीच में तथा अंत, अंत में होता है, यानी कि शुरू में नहीं कह सकते, यानी कि हम लोग इसको कह सकते हैं शब्द के शुरू में नहीं आ सकते। शब्द सही से लिख देते हैं, शब्द के शब्द के शुरुआत, शब्द के शुरुआत में नहीं प्रयोग किए जाते हैं। शब्द के प्रयोग, शब्द के शुरुआत में नहीं प्रयोग किए जाते हैं, मतलब इनका प्रयोग करना है तो बीच में करना पड़ेगा। अब ये ना कहना ढकना, तो ढकना में यहाँ पर जो है वो नहीं लगा है नीचे, और यहाँ देखा ना जैसे पढ़ना, पढ़ना और ढकना में दोनों में ढकना सीधा चला आया, लेकिन पढ़ना में जीभ पलट गई, पढ़ना, ठीक है, ऐसे करने, तो यहाँ पर ये लगा होगा। ओके, तो इनको कहते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ये व्यंजन का काम खत्म हो चुका है। अब हमारे लास्ट में जो थोड़े छोटे टॉपिक रह गए उनको भी कवर कर लेते हैं। सबसे अब आप देखिए स्वर कितने मैंने बताया ग्यारह, स्पर्श व्यंजन कितने बताया पच्चीस, अंतस्थ व्यंजन कितने बताया चार, ऊष्म व्यंजन कितने बताया चार, व्यंजन कितने हो गए चवालीस, लेकिन लोग तो कहते हैं बावन है। अब कहाँ से लाओगे, आठ कहाँ से लाओगे? तो देखो यहाँ बताते हैं कुल वर्ण कितने हैं चवालीस, संयुक्त भी जोड़ोगे ना तो चार, और उत्क्षिप्त भी जोड़ोगे दो, अयोग बाह भी तो जोड़ोगे दो, तब जाकर कुल बावन बनेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से बावन वर्ण बनते हैं। लेकिन अगर आपसे कोई कहे छोटे या बड़ा सुनाओ तो चवालीस पर रुक जाओगे, तुम ज़्यादा नहीं सुना पाओगे। अगर और सुना दिए तो अड़तालीस तक पहुंच जाओगे, लेकिन बावन करने में समस्या होगी। तो इन बावन को कैसे करना है बावन, यहाँ पर समझ लो, क्योंकि उत्क्षिप्त आप जाओगे भूल, क्योंकि आपको उत्क्षिप्त का ध्यान ही नहीं रहेगा, और अयोग वह भी दो ध्यान रखना। तो यहाँ पर अब बावन हो जाएंगे। ओके, तो टोटल आपसे पूछा जाए वर्णों की संख्या कितनी है, फिफ्टी टू, यानी कि बावन है। स्वर की संख्या कितनी है ग्यारह, और कई बार व्यंजन पूछे जाते हैं तो तैंतीस भी आता है, तो आप तैंतीस लगाइएगा। ओके, चलिए यहाँ से बनने वाले बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आपने देखा होगा एक आपसे पूछा जाता है कंठ से बोलने वाले वर्ण कौन से हैं, तालव्य से व्यंजन बोले जाने वाले कौन से हैं, मूर्धन्य से। अगर हम आपसे पूछ लें कि ये वाला सा कहाँ से बोला जाता है तो आपको बताने में समस्या होगी। ये वाला सा कहाँ से बोला जाता है, ये वाला सा कहाँ से बोला जाता है, और ये हा कहाँ से बोला जाता है। अगर आपने देखा होगा जो हमने एक वर्ग लिखा था कचट तप, कचा कचा कचट तप, कचट तप, यानी कि ये पांच वर्ग हैं, ये पांचों अलग अलग जगह से बोले जाते हैं। तो ये कंठ से बोला जाता है, ताल से, मूर्धन्य से बोला, दंत से बोला, ओष्ठ बोला जाता है। जैसे आपको पा बोलना है तो पा बोलने के लिए आपको ओंठ जलाने पड़ेंगे, पा फा बा बा भा। लेकिन का बोलना है तो इसमें कंठ का प्रयोग है, जैसे का खा गा घा, देख लीजिए प्रयोग करके। टा बोलना है तो मूर्धन्य, पा बोलना, ता बोलना दंत, यानी कि जो जीभ है वो दंत में लगी, देखो ता था दा धा, लेकिन पा बोलो पा में ओठ चलेंगे तो इसलिए उनको ओष्ठ बोले जाते हैं। तो आपको ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि आप फिर याद नहीं कर पाओगे। इसके लिए मैंने आपको सूत्र लिख दिए हैं, सूत्र देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरू में अगर आपने इसको सूत्र को पहली बार देखा है तो ये उम्मीद है कि आपको ये थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन अगर आपने ये सूत्र का प्रयोग दिन में एक दो दस बार कह लिया, जैसे हम कई बार खाली बैठे हैं तो हमने कहा ईचू ऐसा नाम तालब, ईचू ऐसा नाम तालब, ईचू ऐसा नाम तालब, अकुआ विसर्जन नाम कंठ, अकुआ विसर्जन नाम कंठ, ऋतुषा नाम मूर्धन्य, लितुषा नाम दंतव्य। तो ऐसे करके अगर आपने रट लिए हैं इनको और आपका जब क्वेश्चन आएगा यकीन मानो एक सेकंड भी नहीं लगेगा सोचने में। अगर हम पूछेंगे सा कौन सा कौन सा है, अगर आपने किताब से रटा है तो फिर सा पूछेंगे एकदम थोड़ा समस्या होगी, लेकिन इन फार्मूले की मदद से हम लोग एकदम से सभी क्वेश्चन सही सही देंगे आंसर। देखो अब देखो कंठ से बोले जाने वाले जो वर्ण हैं वो कौन कौन से, अकुहा विसर्जनी नाम कंठ। क्या है? अकुहा विसर्जनी नाम कंठ। देखो आ कु हा विसर्जनीय नाम कंठ, अकुहा विसर्जनीय नाम कंठ, ये फार्मूला है। अकुआ से हो जाएगा यानी कि जो छोटा आ है और जो बड़ा आ है वो दोनों कहाँ से बोले जाएंगे, कंठ से। आ आ बोल के देख लीजिए, आ आ कंठ से हो गया। कु से मतलब है का वर्ग, कु से मतलब क्या है, का वर्ग, यानी कि जो भी का वर्ग में वर्ण आते हैं। अब आपको भूल गए का वर्ग में कौन आता है तो दिक्कत हो जाएगी। का खा गा घा णा, तो ये क्या है, ये सब हो गए भैया का वर्ग के, ठीक है। और विसर्ग यानी कि विसर्जनीय से हो गया विसर्ग, यानी कि जो विसर्ग है वो भी आपका बोला जाएगा कंठ से। प्रातः, तो हा हा जब आपने कहा पीछे में दम लगा, प्रातः हाँ तो कंठ में दम लगा, तो ये सब कंठ से बोले जाएंगे लोग, कंठ का काम खत्म। क्या? अकुआ विसर्जन नाम कंठ, अकुआ विसर्जन नाम कंठ, अकुआ से हो गया आ छोटा बड़ा आ और का वर्ग पूरा, तो अकुआ विसर्ग और साथ साथ में विसर्ग, अकुआ विसर्जन नाम कंठ, और एक चीज और छूट गई जिसका नाम है हा, यानी कि हा हल कहाँ से बोला जाएगा, ये भी कंठ से बोला जाएगा। बोल के देखो हा हा हल हल हल, तो हा हा पीछे से आ रहा है, ठीक है। तो अकुआ विसर्जनी नाम कंठ, अकुआ विसर्जनी नाम कंठ, ध्यान रखना ये कहाँ से बोले जाएंगे, कंठ से बोले जाएंगे। जब ये फार्मूला याद होगा तो साथ में कंठ जरूर निकलेगा। जैसे आप कहोगे अकुआ विसर्जनी नाम कंठ तो फट से कंठ निकल आएगा। तो अकुआ विसर्जनी नाम कंठ, जैसे आपने अकुआ कहा नहीं रिटोगे जब तो वो दिमाग कैप्चर कर लेगा, तो आप समझ लो कंठ से बोलने वाले सारे हो चुके। अब आ जाते हैं अगला, तालब से बोले जाने वाले जो व्यंजन वर्ण है वो कौन कौन से हैं, तालब से। अच्छा, कंठ के थोड़ा सा आगे चलोगे ऊपर को तो तालब भी पड़ता है, इसको कहेंगे ईचू ऐसा नाम तालब, ईचू ऐसा नाम तालब। अब ई चाहे छोटी हो और चाहे वो बड़ी, ईचू ऐसा नाम तालब, और चा से हो जाएगा पूरा चा वर्ग, यानी का चा ट कचट तप, यहाँ पूरा सिस्टम से चलेगा। ईचू ऐसा नाम तालब यानी कि पूरा चा वर्ग। और चा में कौन कौन से आते हैं भैया, अगर आप यही भूल गए कि चा में कौन कौन से आते हैं तो भी नहीं हो पाएगा। चा में आएगा आपका चा आएगा, फिर छा आएगा, और फिर आपका जा आएगा, और फिर झा आएगा, और फिर यहाँ आएगा। तो ये पूरा आपका जो चा वर्ग है वो भी आ जाएगा। ईचू यसा नाम तालब, और इसमें या आएगा, और साथ साथ में ईचू यसा नाम तालब और ये वाला घुंडी वाला सा आएगा, और तालब से यानी कि देखो ईचू ऐसा नाम तालब, ईचू ऐसा नाम तालब, ईचू ऐसा नाम तालब। फिर आएगा मूर्धन्य, यानी कि दांत से पीछे और तालब से आगे तो पड़ता है मूर्धन्य, तो इसको कहते हैं रिटुरसा नाम मूर्धन्य, यानी कि जो आपका री से ऋषि है वो तो आएगा आएगा, और टा वर्ग पूरा आएगा। अब टा वर्ग में कौन कौन सा आता है, टा हो गया, ठा हो गया, डा हो गया, ढा हो गया, अणा हो गया, तो ये आपका हो गया पूरा टा वर्ग। और रिटुरसा यानी कि रा और ये पेट चिरा वाला सा, तो देखो सारे सा हैं वो अलग अलग से प्रोनाउंसिएशन करे जाएंगे। रिटुरसा नाम मूर्धन्य यानी कि इनको मूर्धन्य कहते हैं, ठीक है। फिर आ जाएगा आपका लितुरसा नाम दंतव्य। लितुरसा मतलब एक ली ऐसे प्रयोग होता है, ये वाला ली, तो यहां से प्रयोग कराया जाएगा, ठीक है, ली और ला, ठीक है, ली ली और ता, तुल से मतलब हो जाएगा ता वर्ग, ता वर्ग, और ला से यानी कि जो ला है वो यहाँ से, और ये वाला सा। तो देखिए तीन सा हमने पढ़ाया आपको, तीनों सा अलग अलग तरह से प्रोनाउंसिएशन करे जा रहे हैं। ये वाला एक सा है, एक ये सा है और एक ये सा है। इनको आपको रटना है अच्छे से फार्मूलों को, और ये सब ऑटोमेटिक घसटे चले आएंगे। लितुरसा नाम दंतव्य, रिटुरसा नाम मूर्धन्य, ईचु नाम तालव्य, अकुआ नाम कंठ। तो ये चार फार्मूले हो चुके हैं। उम्मीद है कि चारों फार्मूले आपने अच्छे से ध्यान कर लिए होंगे। ये जो ली है यहाँ से संस्कृत में प्रयोग होता है ये वाला, ता वर्ग, ला वर्ग और सा, लितुरसा नाम दंतव्य, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं और आप आगे डिस्कस करते हैं। ओष्ठ से यानी कि ओष्ठ से बोले वाले उपध्नी नाम ओष्ठ, यानी कि उपध्नी नाम ओष्ठ देखिए, यानी कि ऊ छोटा हो और चाहे वो बड़ा, तो ये बना जाएगा ओष्ठ से ऊ। देखो ऊ जब हम लोग वृत्ताकार जैसे करते हैं पूरा पा वर्ग, कौन सा वर्ग, पा वर्ग। और उपध्नी नाम, एक उपध्नी होती है, छोड़ दीजिए, ऐसी कुछ धुनियां होती हैं उनको उपध्नी धुनिया कहते हैं। उपध्नी नाम ओष्ठ यानी कि आप देखिए छोटा ऊ, बड़ा ऊ और पा वर्ग, पूरा ओष्ठ से बोला जाएगा, ठीक है। तो ये पांच फार्मूले बेहद जरूरी थे जो कचट तप के लिए थे, कचट तप के लिए यानी कि का वर्ग, ता वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, ये पांच फार्मूले हो गए इनके लिए। अब कुछ वर्ण ऐसे हैं जो दो दो के मेल से बने, जैसे एक आ और ई से बना है। अब भैया जब आ ई से बनेगा तो इनका नाम अलग पड़ेगा, क्योंकि इनको फिर हम लोग देखो आ तो हो गया आपका कंठ का हो गया, ई हो गया तालु का, क्योंकि ईचू ऐसा नाम ताला भी हमको पढ़ाया, ईचू ऐसा नाम अलग से हो गया, तो इनको हम लोग अलग से पढ़ेंगे। जैसे आ ई से बना कौन सा वर्ण था वो आपको ध्यान है, ए बना था। तो ये ए जो है कहाँ से प्रोनाउंसिएशन करा जाएगा इसको हम लोग समझ लेते हैं। देखो इसके लिए लिखा हुआ है एदैतो नाम कंठ तालव्य। एदैतो नाम कंठ तालव्य का मतलब होगा कि कंठ से भी बोला जाएगा और तालव्य से भी बोला जाएगा। क्यों? क्योंकि ए जो है सिर्फ यहाँ पर ए और ए, ये दो वर्ण ऐसे हैं जो कंठ तालव्य से बोले जाते हैं। उदयतो नाम कंठोष्ठ यानी कि कंठ और प्लस ओष्ठ से। क्यों? क्योंकि जो ओ है वो आ ऊ से बना है, तो आ उ, उ अभी हमने आपको बताया था ओष्ठ से बोला जाएगा। उपदनी नाम ओष्ठ, ये देखो यहीं पर लिखा हुआ है, तो इसीलिए इनको कंठोष्ठ भी बोलते हैं, क्योंकि कंठ धन ओष्ठ से कौन कौन सा, ओ और औ दोनों, ओ और औ दोनों लोग, ठीक है।
फिर है वकारास्थ दंतोष्ठ, यानी कि एक ऐसा वर्ण है जो वाह है, सिर्फ वाह। वकारास्थ मतलब है सिर्फ यहाँ पर ये तो बेकार का वर्ण है, खाली वाह ध्यान रखो। वाह है जो दंत और ओष्ठ दोनों से बोला जाएगा वाह, ये आपको स्पेशल रूप से ध्यान रखना है, दंतोष्ठ। तो वाह जो है दंतोष्ठ है, यानी कि दंत धन ओष्ठ दोनों से बोला जाता है वाह, हल्का हल्का वाह, दंत दोनों प्रयोग हो जाते हैं, इसीलिए ध्यान रखना। तो ये आठ फार्मूले महत्वपूर्ण फार्मूले थे, काफी मेहनत करके तैयार किए गए हैं, इनको आप जरूर ध्यान रखें। तो उम्मीद है आप ये जरूर याद कर लेंगे। जो फार्मूले हैं ये आठ के याद बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इनको तैयार कर लिया तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। आप अच्छे से जरूर इनको याद करना और समझना, ठीक है, और कई बार रिपीट करना। ये नहीं कि जैसे आपने सुना कि नहीं ऐसी है तो हमने आपको इनको सब अच्छे से डिटेल समझा दिया है, अब आप इनका जरूर प्रयोग करें, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ाते हैं, बस लेक्चर खत्म होने वाला है पाँच दस मिनट में। तो अगला देखिए द्वित व्यंजन, यानी कि द्वित व्यंजन कौन से होते हैं, जिनको बच्चा, डिब्बा, पप्पू, दिल्ली, लल्लू, पिल्लू, तो ये क्या है, ये सारे ऐसे व्यंजन हैं यानी कि जिसमें हम लोग कह सकते हैं कि जिसमें जो वर्ण है वो आधा हो, यानी कि जो व्यंजन हो वो आधा हो और आधा व्यंजन होना चाहिए, ठीक है। जैसे बच्चा, डिब्बा, दिल्ली। दिल्ली कई बार पूछा गया है कि दिल्ली कैसा व्यंजन है, यानी कि इसको द्वित व्यंजन कहते हैं, ठीक है, जहाँ पे द्वित व्यंजन हो। कई बारी तो एक ऐसा होता है कि जो द्वित व्यंजन होते हैं वो लिखे तो होते हैं लेकिन द्वित व्यंजन होते नहीं हैं, ठीक है। जैसे अगर हम एक आपसे पूछें कि उच्चारण, ध्यान समझना, उच्चारण, उच्चारण कैसा व्यंजन है, तो द्वित व्यंजन नहीं है क्योंकि ये चा नहीं है, ये ता है। कैसे? उच्चारण का अगर आप संधि विच्छेद करोगे तो आएगा उत प्लस चारण, उत प्लस चारण, यानी कि ता जो है चा में वर्ड बदल जाएगा जब आप संधि विच्छेद पढ़ोगे, व्यंजन व्यंजन संधि पढ़ोगे तो ता चा में बदला है। इसका मतलब ये जो चा है ये चा है नहीं, ये दिखाई में दिखाई तो चा दे रहा है लेकिन असलियत में था था, असलियत में था ता, तो उत प्लस चारण उच्चारण बनेगा। तो यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं है, यहाँ पर दिल्ली जो है ये वास्तविक में ला है, यहाँ पर जो बा बना है डिब्बा में वो वास्तविक में ला है। तो पिल्लू में जो बना है इसको आप संधि विच्छेद में ला को कुछ और नहीं लिख सकते, ये पिल्लू ही है, तो इनको आप पहचाने रहना, ये भी हमने आपको बता दिया है। तो खैर ऐसा करेगा नहीं, आपको बहुत सिंपल पूछेगा, आप जिसमें डबल देखें व्यंजन वो आप लगा सकते हो। ओके, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लास्ट है सगोस अगोस और अल्पप्राण महाप्राण, लास्ट टॉपिक है ये आपको चारों, और फटाफट बता देंगे आपको, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और आप किताबों में देखेंगे तो ये पूरा नहीं लिखा है, आप ढूंढो कि सगोस कौन कौन से, आपको एक बार में सारा कंटेंट नहीं मिलेगा, लेकिन हमने यहाँ पर आपको सारा बता दिया है। अगर आपसे पूछे घोष और सगोस, कई बार तो बच्चे इसी में कंफ्यूजन होते हैं कि घोष क्या है और सघोष क्या है, तो घोष सघोष एक ही नाम है, तो एक ही नाम को इन्होंने बोला है, घोष वही वही सघोष और अघोष अलग चीज है। तो अगर चाहे पूछे घोष और सघोष एक ही आंसर है, ठीक है। तो देखो घोष या सघोष में क्या आएगा, सारे स्वर आ जाएंगे, टोटल ग्यारह होते हैं, आ से लेकर बड़ा आ, ये सारे स्वर औ तक लेकर, तो जो ग्यारह के ग्यारह स्वर हैं वो सब क्या हैं, वो सब सघोष हैं। अगर आपसे पूछे दिया जाए धीरे से ई क्या है, स्वर है, मतलब ई क्या है, सघोष अघोष, तो राइट आंसर है घोष या सघोष, दोनों एक ही बात है। अगला, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण। अब ये क्या चीज है, देखो आपने पांच वर्ग पढ़े थे, कौन से, कचट तप, का च ट त, कचट तप, तो का में होता है खा गा घा णा, ठीक है। अच्छा, इसको कहते हैं हम लोग पहला वर्ग, दूसरा, तीसरा वर्ण, एक मिनट, ये हो गया पहला वर्ण, दूसरा वर्ण, तीसरा वर्ण, चौथा वर्ण और पांचवा वर्ण। यानी कि प्रत्येक वर्ग का वर्ग कितने थे, पांच, तो ये होता है पहला वर्ग, ये दूसरा वर्ग, तीसरा वर्ग, चौथा वर्ग, पांचवा वर्ग, यानी कि प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण, मतलब कौन कौन से, ये वाले वर्ण, ये यानी कि चा वर्ग में तीसरा चौथा पांचवा, यानी कि प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण। और अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं, यारा लावा, तो वो अंतस्थ व्यंजन हो गए। ऊष्म व्यंजन में सिर्फ आपको हा लेना है, यहाँ पर ध्यान दें, ऊष्म व्यंजन में सिर्फ आपको हा लेना है, अयोग वाह में अंक की बूंदी ये वाली लेनी है, ठीक है। तो लो पूरा घोष क्लियर हो चुका है। घोष में क्या आएगा, सारे स्वर आ जाएंगे, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण आ जाएगा, अंतस्थ व्यंजन आ जाएगा, जैसे का खा गा और घा और णा, तो ये वाला जो है ये कहलाएगा सघोष, और इसके सामने के जो हैं ये आपके अघोष हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलिए फिर से एक बार ही देख लीजिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बार में जल्दी समाप्त कर लिया तो समझने में हो सकता है समस्या हो। सारे स्वर अपने कॉपी में स, स, जब घोष और सघोष लिखना नोट्स तो उसमें सारे स्वर लिख लेना, और प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण लिखना, अंतस्थ व्यंजन लिख लेना, यार अलावा हा, तो यहाँ पर ऊष्म व्यंजन लिख लेना, हा और अयोग वाह, ठीक है। अब चलिए अघोष की बात कर लेते हैं। प्रत्येक वर्ग का दूसरा पहला व दूसरा वर्ण, क्योंकि भैया एक दो तीन चार पाँच ये तो निकल गए सघोष में, और ये आ जाएंगे अघोष में, ठीक है। और ऊष्म व्यंजन होते हैं सा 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 हा, और लेकिन हा तो ऊपर चला गया तो तीन बचे ऊष्म व्यंजन वो यहाँ आ जाएंगे, अयोग वहां में आ जाएगा ये विसर्ग, अनुस्वार तो वहां चला गया, विसर्ग यहाँ आ जाएगा। तो बस खत्म हो चुके हैं घोष और सघोष, घोष अघोष खत्म हो चुके हैं। अगर किसी को कोई समस्या हो तो बताओ, लेकिन आप इतनी जल्दी मत खत्म करना। प्रत्येक वर्ग का आप दूसरा पहला व दूसरा वर्ण लिख लेना, पहला व दूसरा वर्ण मतलब का लिखना, फिर खा लिखना, चा लिखना, फिर छा लिखना, ठीक है, ऐसे करके टा लिखना, ऐसे करके पूरा लिखना, ठीक है, जिससे आपको अच्छे से याद हो जाए और एक एक वर्ण को जान पहचान अच्छे से हो जाए, ठीक है। अगला है लास्ट टॉपिक है, लास्ट है, ये भी फटाफट देखिए। अल्पप्राण और महाप्राण सारी चीजें जो आ सकती हैं वो हम एक किताब आप उठा लीजिए, एक किताब में एक जगह सारी चीजें नहीं लिखी हैं। तो अल्पप्राण यहाँ फिर समझ लीजिए, सारे स्वर आ जाएंगे अल्पप्राण में। अल्पप्राण कहते क्या है, अगर हम सिंपल से बोले, यानी कि जिन वर्णों को उच्चारण करने में थोड़ी सी जो है वायु, यानी कि क्या प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, यहाँ पे गलती है, यहाँ पे आपको लिखना है प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, यानी कि पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण, सारे स्वर ध्यान रखना। अल्पप्राण का मतलब क्या हो जाएगा? अल्पप्राण का मतलब हो जाएगा कि ऐसे वर्ण जिनको उच्चारण करने में हल्की वायु यानी कि कम वायु निकलती है उनको हम लोग अल्पप्राण कहते हैं। जैसे आपको बोलना है का, तो का बोलिए थोड़े कम वायु निकलेगी का, लेकिन बोलो खा, का के बाद खा ज़्यादा वायु निकलेगा घा, तो इसमें ज़्यादा वायु निकलेगी, में कम निकली, का में ज़्यादा निकली, का में कम निकली, खा में ज़्यादा, फिर गा में कम निकली, घा में ज़्यादा, तो का खा जो ज़्यादा, यानी कि ऐसे वर्ण, ऐसे वर्ण जिनको प्रोनाउंसिएशन करने में आपको कम वायु लगे, अल्प वायु लगे, उनको अल्प प्राण कहते हैं, ठीक है। और प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण और अंतस्थ व्यंजन या रा ला वा, तो यह ध्यान रखना, अंतस्थ व्यंजन अयोग वह में आपका अनुस्वार है, ये अल्प प्राण में आएंगे। और सारे स्वर, स्वर कितने होते हैं? ग्यारह, ग्यारह के ग्यारह स्वर आ जाएंगे, ठीक है। महाप्राण में क्या होगा? प्रत्येक वर्ग का दूसरा व चौथा वर्ण, प्रत्येक वर्ग का दूसरा व चौथा वर्ण और ऊष्म व्यंजन यानी कि सा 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 अयोग वाह में विसर्ग, ये महाप्राण में आ जाएगा। बस कहानी खत्म। समझिए, फिर से समझ लीजिए एक बार, हम समझा देते हैं। का, खा, गा, घा, णा। तो अब समझिए ये पहला वर्ग कहा जाता है, क्यों? क्योंकि इधर से ये वर्ग है और वर्ग कौन सा है? पहला। और ये होता है प्रत्येक वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो देखिए पहला वर्ग है और प्रत्येक वर्ग का आपको अगर आपसे अल्प प्राण पूछें तो अल्प प्राण में आपको आंसर देना है ये, ये अल्प प्राण है, तो इनका क्या नाम है? ये अल्प प्राण हो जाएंगे। और अगर महाप्राण पूछें तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ये दोनों महाप्राण है, ये महाप्राण, ठीक है। सारे स्वर, भाई वायु कम निकलती है स्वरों में तो सारे स्वर अल्प प्राण में जाएंगे, सा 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 हा में ज्यादा वायु निकलती है और योग वाह के विसर्ग में ज्यादा वायु निकलती है, तो सब ये अल्प प्राण महाप्राण है। आप क्या करना, कॉपी में जब आप लिखना, जैसे मैंने आपने ये पहला वर्ग लिखा है, आप दूसरा वर्ग भी लिखना, उसके नीचे से चा लिखना, छा लिखना, जा लिखना, झा लिखना, वहां पूरा लिखना, जिससे आपको कंफर्म हो जाए, अच्छे से लिखना। मैंने आपको ट्रिकों के साथ में ये वर्णमाला एक घंटे में समाप्त करके दिखाई है, क्योंकि ये एक घंटे का टॉपिक नहीं है। ये अगर टॉपिक है, ये टॉपिक है, कम से कम इसमें लगेंगे, कम से कम लगेंगे तीन से चार घंटे अच्छे से समझाने में, डिटेल में समझाने में। अगर आप लिख लिख के समझाओगे तो ये टॉपिक पाँच घंटे का है, अगर कोई बोर्ड पर लिखे और फिर समझाए, क्योंकि लिखने में बहुत टाइम जाएगा। ये तो सारा कंटेंट लिखा हुआ था, बस हमको आपको समझाना था, इसीलिए एक घंटे में खत्म हो गया और जल्दी से समझाया और ट्रिकों के साथ में समझाया। अगर हम पूरी वर्णमाला लिखें और फिर बताएं कि ये महाप्राण है, अल्पप्राण है, फिर हम आपको पूरा जो अकुआ विसर्जन नाम कंठ लिखाया है, रिटुसा नाम तालव्य समझाया है, इसको लिखने में बहुत टाइम जाएगा, लेकिन आप इसको फार्मूले में समझे हैं, बहुत ही जल्दी ये समाप्त कर दिया मैंने, ठीक है। और इस तरीके से जब आप रिवीजन करोगे तो आपका एकदम से रिवीजन भी हो जाएगा दस बीस मिनट में। आपको इसको पूरा अच्छे से नोट्स बना के लिखना है और समझना है, ठीक है। अगर किसी मेरे भाई बहन मित्र जिनको भी कोई भी थोड़ी भी समस्या हुई हो या जिनको लग रहा हो इसमें ये मिस्टेक हो गया या बाय द वे मुंह से गलत निकल गया है, तो वो कमेंट में बताएं, तो उसके लिए हम कुछ सोचेंगे और उसमें सुधार करने की कोशिश करेंगे। या आपको लगता है कि इसमें इस लेक्चर में ये सुधार करने की कोई आवश्यकता है, तो वो आप हमें सजेशन के रूप में अपना कमेंट बॉक्स में पिन कर सकते हैं, ठीक है। किसी का भी अच्छा कमेंट हुआ तो उसकी कमेंट हम पिन कर देंगे, और अच्छे अच्छे कमेंट करिए जिससे कि हमें भी अच्छा महसूस हो और हम आपके लिए और मेहनत करके ये स्वयं मैंने पूरा जो डिजाइन किया था लेक्चर पीपीटी पीपीटी पर, और स्वयं मैंने आपको रिकॉर्ड करके पढ़ाया है। मेरे पास अभी कोई टीम नहीं है क्योंकि इस समय हम लोग विलेज में हैं, ठीक है। तो फिर भी अगर कोई गलती हुई हो उसके लिए क्षमा प्रार्थी, और आप सभी लोग तैयार करिए अपने इस टॉपिक को, वर्णमाला को, और फिर अपनी प्रैक्टिस करिए। अगर किसी को कोई समस्या आती है या कोई ऐसा कुछ लगता है, हालांकि होगा नहीं, हंड्रेड परसेंट है, बहुत माइन्यूट फ़र्क है, तो आपको हंड्रेड परसेंट सारे क्वेश्चन होने की यहाँ पर गुंजाइश है। बस एक एक चीज़ें आप अच्छे से कंटेस्ट कर लें और तैयार करें। ओके, धन्यवाद। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ में। अब इसके बाद में संधि होगी, फिर हम लोग संधि को अच्छे से समझेंगे और उम्मीद करेंगे कि ये जो संधि है वो सिर्फ एक ही एक लेक्चर में समाप्त हो जाए, क्योंकि हम डेली लेक्चर तो दे नहीं पाएंगे। जब छुट्टी थी क्लास की, आज संडे था, तो इसलिए मैंने आपको ये लेक्चर बना के दिया है। लगभग लगभग मेरे पाँच छः घंटे चले गए हैं। ओके, तो इसके लिए आपको अच्छे अच्छे कमेंट करने हैं। Okay, thank you.